यमुना के डूब क्षेत्र में राधा स्वामी सत्संग सभा के अवैध निर्माण को सिंचाई विभाग नहीं, अब आगरा विकास प्राधिकरण ध्वस्त करेगा। हाईकोर्ट व एनजीटी के आदेश पर गुरुवार को सिंचाई विभाग ने यह निर्णय लिया है। 15 सितंबर तक सिंचाई विभाग व प्रशासन को इस संबंध में निर्णय करना था। मियाद खत्म होने से एक दिन पहले ही सिंचाई विभाग ने आदेश जारी कर दिया। अब डूब क्षेत्र में कार्रवाई एडीए करेगा।
राधा स्वामी सत्संग सभा ने 2 अगस्त को डूब क्षेत्र में तारबंदी गेट चढ़ाने के बाद अवैध निर्माण कर पक्की सड़क बनाई थी। सिटी मजिस्ट्रेट ने काम रुकवाया, लेकिन निर्माण नहीं रोका गया। तीन व पाँच अगस्त को सिंचाई विभाग ने एनजीटी के आदेश के विरुद्ध डूब क्षेत्र में निर्माण को लेकर स्पष्टीकरण मांगा। सत्संग सभा ने इस आदेश के विरुद्ध एनजीटी व हाईकोर्ट में याचिका दायर की। एनजीटी ने 15 सितंबर तक निर्णय के आदेश सिंचाई विभाग व डीएम आगरा को दिए थे।
राधा स्वामी सत्संग सभा है, जो कि दयालबाग में स्थित है, जो कि आए दिन अतिक्रमण करते रहते हैं और उन्होंने डूब क्षेत्र में भी अतिक्रमण कर रखा है। सिंचाई के लिए जो नहर है उस पर भी अतिक्रमण कर रखा है, उसका पानी किसानों के लिए जाता है पर जाने नहीं देते हैं। और वहाँ डूब क्षेत्र में एक शमशान है, वहाँ उन्होंने अपी अपनी अवैध पार्किंग बना रखी है, जिसके आदमी अपने दाह संस्कार के लिए मोक्ष धाम जाता है तो वहाँ जाने में घंटों इंतज़ार करना पड़ता है उस पार्किंग के लिए। हमारी मांग है शासन और प्रशासन से जल्द से जल्द कोई न कोई कदम उठाएँ, अन्यथा हम धरना प्रदर्शन करेंगे। उसके लिए शासन और प्रशासन दोनों ही जिम्मेवार होंगे।
सिंचाई विभाग ने निर्णय से पूर्व सत्संग सभा को पक्ष रखने के लिए नोटिस दिया था। नोटिस के बाद सत्संगियों ने प्रत्यावेदन दिया। कहा, डूब क्षेत्र में जैव विविधता पार्क बना रहे हैं। एनजीटी के आदेश पर मियादी खत्म होने से पहले ही बृहस्पतिवार को सिंचाई विभाग ने अपना निर्णय सुना दिया है। सिंचाई विभाग के सहायक अभियंता पंकज अग्रवाल ने बताया कि निर्णय की एक प्रति सत्संग सभा और दूसरी एडीए को भेजी गई है। उन्होंने कहा, एनजीटी के आदेश हैं कि डूब क्षेत्र में अवैध निर्माण के विरुद्ध कार्यवाही का अधिकार विकास प्राधिकरण के पास है, इसलिए एडीए को आगे की कार्यवाही के लिए पत्र भेजा है। इस संबंध में एडीए उपाध्यक्ष चर्चित गौड़ का कहना है कि नियम अनुसार जो कार्यवाही होती है वह डूब क्षेत्र में की जाएगी।
आज हम जो राधा स्वामी सत्संग सभा है, उसके द्वारा जो क्षेत्रीय लोगों पर तमाम तरह से अत्याचार किए जा रहे हैं, उनकी ज़बरदस्ती जगह छीनी जा रही है, उनके रास्ते रोके जा रहे हैं, उनको नहरों से पानी नहीं लेने दिया जा रहा है। ऐसे करके ग्यारह बिंदुओं को लेके हम आज यहाँ आए और एक तारीख को पहले भी मिले थे, उसके संज्ञान पर बात करने आए कि हमारे जो शिकायत की थी उस पर क्या हुआ।
और आज पुनः एक बार अवगत कराने आए, नहीं अगर इस बार भी हमारी बातों पर कोई अमल नहीं किया, प्रशासन ने कोई कार्रवाई नहीं की, तो हम धरना प्रदर्शन करेंगे, हर हालत में करेंगे, बड़े स्तर पर करेंगे और मांगों को मनवा के मानेंगे।
मंडलायुक्त ऋतु माहेश्वरी का कहना है कि यमुना के डूब क्षेत्र में अवैध निर्माण बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सत्संग सभा मामले में डीएम को कार्यवाही के निर्देश दिए थे। राजस्व टीम ने जाँच के बाद मुकदमे दर्ज कराए हैं। डूब क्षेत्र में हुआ अवैध निर्माण अब आगे नहीं होने दिया जाएगा। अगर अवैध निर्माण हुआ तो उसे ध्वस्त किया जाएगा। सी न्यूज़ के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।